Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. So I am Neha Sethi. Welcome to Share Market with Neha Sethi. बात करेंगे brightcom group शेयर के बारे में। मैंने आपको कल लास्ट वीडियो में बोला था कि ये थर्टी टू तक जा सकता है, वही हुआ है आज। आज का आपको इसका लो बताती हूँ। क्लोजिंग दी है थर्टी थ्री पॉइंट टू फाइव पे, ज़ीरो पॉइंट सिक्स ज़ीरो परसेंट का एक नेगेटिव रिटर्न मिला है। जानेंगे क्या रीज़न है शेयर में गिरावट के। आप लो देखिए थर्टी टू पॉइंट नाइन फाइव का था, मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था, बिकॉज फिर से जो नेगेटिव न्यूज़ आई है उसकी वजह से हमें ये नीचे जाता देखने को मिल सकता है। सो, आज की परफॉर्मेंस कैसे रही और क्या लेटेस्ट ऑफिशियल अनाउंसमेंट है, क्या नेक्स्ट टारगेट है, सब कुछ डिस्कस करेंगे वीडियो में। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मिस नहीं करनी। फ्रेंड्स 52 वीक हाई तो भी आप भूल जाइए, बहुत ही ज़्यादा दूर है। अभी तो इन्वेस्टर्स यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं 40 को ब्रेक करके 50 तक तो पहुंचे। मार्केट कैप कम होता जा रहा है लगातार, 6709 करोड़ का मार्केट कैप हो गया है। कहाँ एक टाइम पे 10,000 करोड़ का मार्केट कैप था। फंडामेंटल्स अभी भी पॉजिटिव हैं, लेकिन ये शेयर फंडामेंटल्स के अकॉर्डिंग परफॉर्म करता ही नहीं है। यहाँ पर सिर्फ न्यूज़ बेस्ड परफॉर्मेंस है शेयर की, क्योंकि नेगेटिव न्यूज़ ही ज़्यादा है शेयर में। आज की परफॉर्मेंस कैसी रही उसके बारे में डिस्कस करेंगे एंड जानेंगे क्या स्ट्रैटेजी रखनी है आपको, क्योंकि पहले तो आप हमेशा थर्टी रुपीज़ के आसपास एंट्री लेते थे एक शॉर्ट टर्म प्रॉफिट के लिए। फ्रेंड्स टोटल वॉल्यूम क्या रहा है आज एनएसई और बीएसई को मिलाकर 97 लाख का। यहाँ पे एक प्रॉब्लम की चीज़ है फ्रेंड्स, दो करोड़ का वॉल्यूम आ रहा था और सीधा अब कम हो गया वॉल्यूम और 97 लाख का वॉल्यूम आया है आज, तो ये एक अच्छी चीज़ नहीं है। तो जो न्यूज़ आई थी दो नेगेटिव आप सबको पता है, एक आई थी जो फ्रीज हो गए थे शेयर प्रमोटर्स के, सेकंड जो एक पुलिस कंप्लेन हो गई थी, तो उसका काफ़ी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा और शेयर दोबारा से नीचे ही आ गया। इस बार तो 40 के आसपास जा ही नहीं पाया। तो फ्रेंड्स अगर इसने थर्टी रुपीज़ के सपोर्ट को ब्रेक कर दिया तो वहाँ एक बहुत ही मुश्किल वाली चीज़ आ जाएगी, क्योंकि इन्वेस्टर्स का तो वैसे ही ट्रस्ट थोड़ा सा उठता जा रहा है और वहाँ मुश्किल हो जाएगी। तो अब देखना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है कि अब क्या होगा। थर्टी टू तक तो आज चला गया। मैं आपको बताऊंगी कि क्या टारगेट्स हम इसमें देख सकते हैं, क्योंकि जो दो न्यूज़ नेगेटिव आ चुकी हैं बैक टू बैक, उससे इम्पैक्ट पड़ सकता है। तो इसीलिए अभी ये काफ़ी रिस्की जोन में है शेयर। नेक्स्ट टारगेट हम लेके चलेंगे फ्रेंड थर्टी वन रुपीज़ का लोअर साइड में एंड थर्टी फाइव रुपीज़ का अपर साइड में। और फ्रेंड्स नीचे जाने के ज़्यादा चांसेस हैं, थर्टी वन तक जा सकता है इस बार। तो फ्रेंड्स अगर कोई गुड न्यूज़ आएगी तो मैं आपको बता दूंगी। वैसे अभी कल फ्राइडे है और फ्राइडे को तो आपको वैसे भी पता है थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग ज़्यादा होती है, तो इसलिए हमें थर्टी वन के इसमें टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। Once again this video is only for educational purpose. Investment करने से पहले रिसर्च हमेशा करिए। Thank you so much friends.